नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है और ये चंद्र ग्रहण का सही समय सूतक काल तथा चंद्र ग्रहण के दौरान बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे तथा इसका सही समय सूतक काल और चंद्र ग्रहण में कौन से उपायों को करना आपके लिए शुभ रहेगा, किस प्रकार के कार्यों को करके आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त कर सकते हैं, आप अपने जीवन में सुख समृद्धि और काफ़ी ज़्यादा धन दौलत की प्राप्ति किस प्रकार से कर सकते हैं, चंद्रग्रहण के दौरान कौन से मंत्रों का उच्चारण करना आपके लिए शुभ रहेगा और ये जो आज चंद्रग्रहण लगने जा रहा है इसका सही समय सूतक काल कब से रहेगा, इन सभी के बारे में तथा गर्भवती महिलाओं को कौन सी सावधानियां चंद्रग्रहण के दौरान बरतनी चाहिए आपको बताएंगे। सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, इस साल में कुल छः ग्रहण लगने जा रहे हैं। खास बात यह है कि ये सारे के सारे ग्रहण भारत में दिखाई देंगे। मित्रों, आज जो चंद्रग्रहण लगने जा रहा है यह चंद्रग्रहण रात के ग्यारह बजकर सोलह मिनट से प्रारंभ होगा और इसकी समाप्ति तिथि जो है ये दो बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त होंगे। यानी ये ग्रहण का कुल अवधि तीन घंटे अठारह मिनट की रहने वाली है। यह ग्रहण भारत सहित एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के लोग देख पाएंगे। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि ग्रहण काल में सूतक का भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। सूतक काल में किसी भी शुभ कार्य को करना मनाही होते हैं। आप सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की मूर्ति को स्पर्श करना मनाही होती है। ऐसे में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये चंद्रग्रहण भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपको आपके जीवन में जिस भी प्रकार की समस्याएं हैं उन समस्याओं से यह चंद्र ग्रहण छुटकारा दिलाने में आपकी काफ़ी सहायता कर सकता है। इसके साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि चंद्र ग्रहण जब पूर्णिमा के दिन पड़ता है, लेकिन हर पूर्णिमा को चंद्रग्रहण नहीं पड़ता है। इसका कारण है कि पृथ्वी कक्ष पर चंद्रमा के कक्ष पे झुका होना। चंद्रग्रहण हो या सूर्यग्रहण या किसी भी प्रकार का कोई भी खगोलीय घटना, चंद्रग्रहण के दौरान या सूर्यग्रहण के दौरान आप अन्न जल ग्रहण यानी नहीं कर सकते हैं। भोजन करना भी मनाही होता है। शादीशुदा लोगों को इस दौरान सहवास भी करना होता है और गुरु मंत्र के जाप से कष्टों को दूर करना भी काफ़ी आसान होता है। इसलिए मैं चंद्रग्रहण हो या सूर्यग्रहण, आप किसी भी प्रकार के कोई भी खगोलीय घटना है, आप इस दौरान महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें तथा चंद्रग्रहण के समाप्त होते ही आप स्नान आदि करके अपने दिन की शुरुआत करें। तथा चंद्रग्रहण अगर रात में लग रहा है तो आप सुबह उठकर सबसे पहले स्नान कर लें, गंगा जल से हो सके या नदी, कुआं, तालाब, नलकूप कहीं भी, भी आप स्नान कर लें। स्नान करने के उपरांत आप घर में गंगा जल छिड़काव अवश्य करें। इसके बाद आप खाना पीने की चीज़ों में तुलसी दल डाल लें। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि चंद्र ग्रहण काफ़ी महत्वपूर्ण है और यह गर्भवती महिलाओं को काफ़ी प्रभावित करता है। गर्भवती महिलाओं को विशेष रूप से चंद्रग्रहण के दौरान सावधानी बरतनी चाहिए। अगर आप चंद्रग्रहण के दौरान विशेष रूप से आपको सोना नहीं चाहिए, ना ही घर से बाहर निकलना चाहिए, ना ही आपको खाना पीना या जल ग्रहण करना चाहिए। ग्रहण के समय भगवान चंद्रग्रहण या सूर्य ग्रहण राहु ग्रसित कर देते हैं। ऐसे में चंद्रग्रहण के बाद पुराने समय में भारतीय संस्कृति में ग्रहण के बाद नहाने की परंपरा है। माना जाता है कि ग्रहण के बाद नहाने से शुद्धिकरण हो जाता है। ग्रहण समाप्ति के बाद किसी तीर्थ स्थान या नदी, तालाब, सरोवर या घर में ही स्वच्छ पानी से स्नान कर लिया जाता है। इसके दौरान आपको बताना चाहेंगे कि मान्यता यह भी है कि ग्रहण लगने के बाद सूतक काल में खाना भी नहीं बनाना चाहिए और ग्रहण समाप्ति के बाद ही भोजन करना चाहिए और यदि ग्रहण के समय बना हुआ खाना है तो उसे फेंकना भी नहीं चाहिए, बल्कि ग्रहण के पश्चात उसमें तुलसी के पत्ते को डालकर उसको शुद्ध कर लेना चाहिए। तो ऐसे में मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।